तो हमें जाना था तो अभी सुबह के पांच बज रहे हैं और हम अभी मैटरême सेशन के तरफ जा रहे हैं सुबहाषणगर मैटर शेशन की तरफ लिए तो महें सभी मैटर पकडेंगे तो आज की व्ल?... बहुते जादा इंट्रस्टिंग कोने वाली है MARE कूल स्टफ देखने को मिलेगा आज की व्लॉग बहुत ही जादा दमाके दार मज़दार होगी तो चलिए फिर शुरू करते हैं तो अब हम फोच चुके हैं सुभाशनगर मेट्र सेशन मेट्रो का वेट कर रहे हैं मेट्रो आएगी तो यहां से हम पेंक लाइन के लिए चेंज करेंगे तो वहां ते फिर आएने वाली पकड़ेंगे मेट्रो भी तक आए नहीं है दो मिनिट अभी रहते हैं मेट्रो आने के लिए मेशाली वाली आएगी अब हम फाइनली पहुच चुके हैं गुडगाओं तो अभी हुडा सीटी सेंटर मेट्र सेशन से भी हैं जस अभी हम उत्रे ही हैं तो एक्चुली लास्टम हमने अभी सुवाशनगर से आपको बताया था कि पिंक लाइन पे हमने चड़ना था तो बट पिंक लाइन सुभए छे बज़े चलती नहीं है हम लोगों को पता नहीं था तो इसलिए हम थोड़ा गलत आ गएते हैं कि बहुत ज्यादा कोहरा है मतलब दुनला दिखाई जे रहा बहुत ज्यादा पीछे भी आप लोग देख सकते हैं पर थोड़ा मज़ा भी आ रहा है हां तो जैसे कि मैं आप लोगों को बता रहा है कि पिंक लाइन जो है वह आट बहुत चलती है तो हम शे बजे मतलब हम रजोरी गार्डन पहुंच चुके थे हम तो अक्शली से पहला ही पहुच जा रहे होगी पर दूटू पेंक लाइन ग्लोस की बढूशी को पर यहां लॉंगर रूफ चूज की फिर हम राजी चॉक वाली वाली थे तो हमें हुडा वाली मिल गी थी शुकर है कि कुटब मिनार वाली निमिल गी तो फिर वहां पर वेट करना पड़ता दस-फंदर में रहां पर खराब होते तो पहले हम लोग उतर चुके थे सुबाश नकर मेटर सुजिन पर वहां से हम चड़े थे राजवरी गाटन हम उतर के थे तो वहां पर हमारे साथ मिनट खराब हो गए थे दूसरी मेटर फिर पकड़ने के लिए फिर साथ कुनेट वह हो गे तो अब हम फाइनली पॉंच चुके हैं रूपए के साथ बज रहे हैं अब भी थोड़ा थोड़ा अंधियरा है मतलब पर धुन जादा है यहां पर कोड़ा होता है तो अब हम जाई रहे हैं बस जैसी पहुंचेंगे सेट अप रेड़ी करेंगे शूट स्टार्ट करेंगे फिर मज़ा ही मज़ा है और टुड़े तो मतलब तू मच पान होने वाला है जैसे कि मैंने बताया कि कल जैसे हम शादी पे गयो थे तो कल तक कुछ मौसम में थाने की महाँ पे थी नहीं बिलकुल भी कल बहुत जादा गर्मी थी मलब जैसे तो आज हमें यह भी लग रहा था कि हमें यह था कि आज भी मौसम गर्मी वाला ही होगा खोड़ा तक हम बाकी क्रू का वेट करेंगे जैसे ही सब लोग आ जाएंगे सभी मिलकर एक बार दोबारा फिर से सारी चीजे डिसकस करेंगे और उसके बाद हम लोग शूटिंग के लिए निकल पड़ेंगे अभी सुबा के 9 बजे हैं हम सुशान्त लोग गुरुगराम से निकल चुके हैं और गॉल्फ कोर्स रोड गुरुगराम में अपना शूट कर रहे हैं हमें तकरीबन तकरीबन एक घंटा हो चुका है शूटिंग करते हुए और हमारा गॉल्फ कोर्स रोड का शूट भी अल्मोस्ट कम्प्लीट हो ही चुका है इसके बाद हम अपनी शूटिंग की लोकेशन को स्विच करेंगे और जाएंगे अरावली रेंज में शूट करने तो यह आज का शूट बहुत ही बढ़िया चल रहा है रितेश सर बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं चाओत जूट मुक्त रहे हैं डीजय में बहुत हूट याऊ और यह पुरी ट्रयों टीमन की शुट टीमन की आढ़ चामोटिवेशन बेस्टोड अधर आट्ट अगन मैं आप लोगों को पता दूँ कि जिस लोकेशन पर अभी हम लोग शूट कर रहे हैं यह लोकेशन लैपट-प्रॉण एरिया में आती है इस बात का हमें भी नहीं पता था यह location लैपर्ड परोण एरिया में आती है यहाँ के पास कि गउर वाले यहां से निकल रहे थे तो उन्होंने अपनी specially गाड़ी पर कर हमें ये बताया कि ये location ये जगा लैपर्ड परोन एरिया में आती है यह अपने रित्विक भाई यह कैमरा कंट्रोलर है भाई यह सौरब भाई है अपने गिंबल वाले कमल परी ताजिवा जानते हैं सारे तो अब हम लोग आ चुके हैं अपने तीसरी लोकेशन पानी कोट लेक धोज फरीदाबाद हर्याना में यह लोकेशन परीदाबाद शुरू होने से पहले पड़ती है और यह जगा बहुत ही ज़्यादा सुन्दर है और बड़ी इंट्रेस्टिंग है अनिकोट लेक धोज में काफी सारी फिल्में शूट हो चुकी है इस लोकेशन पर आपको काफी सारे छोटे बड़े पहाड मिलेंगे और प्रिस्टीन लेक मिलेगी तो अब हम लोग वापिस से स्टूडियो आ चुके हैं यहां आकर हम सभी ने बेडरूम का सेट बनाया फिर उस पे शूट किया और फाइनली एक गुड़ नोट पे हमने इस पूरे शूट को कम्प्लीट किया तो यह थी हमारी एडवर्टीजमेंट शूट की व्लॉग अगर आपको हमारी व्लॉग अच्छी लगी हो प्रस दा लाइक बटन और दो फोगेट टो शेर और सब्सक्राइब तिल देन गुडबाइ